Five best blogging niche जिसे हर बिगनर ब्लॉगर को 2023 में ज़रूर ट्राई करना चाहिए। एंड मेरा फेवरेट नीश नंबर तीन वाला है, लेकिन पाँचवें नंबर पे जिस नीश को मैंने डिस्क्राइब किया है उसके बारे में जान के आपका पूरा दिमाग हिल जाएगा, क्योंकि ये वो नीश है जिसमें मैं काम करके खुद पैसे कमा रहा हूँ। एंड अगर आप इनमें से किसी भी नीश पे डेडिकेटेड काम करते हैं तो आपको एक दो हफ्ते में रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और आपकी तीन सौ से पाँच सौ डॉलर की अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। क्योंकि जिन नीश के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वो खुद में एक बिजनेस इंडस्ट्री है और ये वो नीश है जिसपे ज़्यादातर फॉरेनर ब्लॉगर काम करते हैं। एंड सेम इसी मेथड से बहुत सारे फॉरेनर ब्लॉगर पैसे कमाते हैं, because वो लोग ब्लॉगिंग को एज अ जॉब नहीं बल्कि एज अ बिजनेस ट्रीट करते हैं। और मैं जॉब और बिजनेस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जॉब में आपको मंथ में एक बार ही सैलरी मिलती है, लेकिन बिजनेस में आप मंथली बहुत सारे पेमेंट्स लेते हैं। And the best part of all this niche कि इन नीश में पैसे कमाने के लिए आपकी वेबसाइट में AdSense का अप्रूवल होना ज़रूरी नहीं है। इसका मतलब ये है कि बिना AdSense अप्रूवल के आप अपनी वेबसाइट से पैसे कमा सकेंगे। So without any further delay let's get started. तो जो सबसे पहले नंबर पे नीश है वो है ड्रॉप शिपिंग। एंड अगर आपको ड्रॉप शिपिंग नहीं पता कि क्या होती है तो ड्रॉप शिपिंग को एक छोटे से एग्जांपल से आपको समझाता हूँ, जिससे आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि ड्रॉप शिपिंग क्या है और आप इस नीश में कैसे पैसे कमा सकते हैं। तो ड्रॉप शिपिंग बिजनेस एक ऐसा बिजनेस मॉडल होता है जिसमें आप किसी high demand problem solving product को रिसर्च करते हैं, then इसके बाद उस प्रोडक्ट के किसी ऐसे सप्लायर को ढूंढते हैं जो इस प्रोडक्ट को लो प्राइस में सप्लाई करता हो, then उस प्रोडक्ट में अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करते हैं। इसके बाद उस प्रोडक्ट को सेल करने के लिए अपनी खुद की वेबसाइट बनाकर या ई कॉमर्स स्टोर बनाकर प्रोडक्ट की मार्केटिंग करते हैं एंड सेल्स जनरेट करते हैं। एंड प्लस पॉइंट इस बिजनेस में ये है कि इस बिजनेस को करने के लिए आपको खुद के पास कोई प्रोडक्ट की इन्वेंट्री या स्टॉक रखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, और स्टॉक को खुद के पास नहीं रखने की वजह से low investment plus high return वाला प्रॉफिटेबल बिजनेस बन जाता है। ऑलराइट, तो आपको इस डेफिनेशन से ड्रॉप शिपिंग के बारे में तो समझ आ गया होगा। एंड अब बात करते हैं कि आप इस नीश में पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो इस नीश में पैसे कमाने के लिए आपको ड्रॉप शिपिंग प्रोडक्ट रिसर्च करना होगा, क्योंकि प्रोडक्ट रिसर्च रिलेटेड जितने भी ब्लॉग वेबसाइट हैं उन्हें मैंने चेक किया है, उन्होंने पुराने प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन पोस्ट किया है। एंड अगर आप new problem solving product research करके इस पे ब्लॉग आर्टिकल बनाते हैं तो चांसेस काफ़ी हाई है कि आपकी वेबसाइट पे ऐसे लोग आएंगे जो ड्रॉप शिपिंग बिजनेस करना चाहते हैं एंड उनको प्रोडक्ट का कोई आइडिया नहीं है। इसके बाद वो लोग आपको प्रोडक्ट रिसर्च वाले फील्ड में एक्सपर्ट मान के आपको कॉन्टैक्ट करेंगे प्रोडक्ट की लिस्ट के लिए, एंड आप उनके लिए प्रोडक्ट की लिस्ट बनाकर उन्हें सौ डॉलर या फिर दो सौ डॉलर में सेल कर सकते हैं। इसके अलावा पांच और भी सर्विसेज हैं जिन्हें ड्रॉप शिपिंग बिजनेस वालों को आप लोग ऑफर कर सकते हैं, बट उन चीज़ों को हम किसी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। सो अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड नीश के बारे में, जो कि है फैशन स्पेशलिस्ट या फिर बोल सकते हैं क्लोथिंग स्टाइल स्पेशलिस्ट। इस नीश पे जो ट्रैफिक आता है वो mostly western country like USA, Canada, Australia, इन सब कंट्रीज से आता है। और इसके बावजूद अगर आपको कम ट्रैफिक भी आता है उसके बावजूद भी आप बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं, और वो भी बिना AdSense के। और वो इस तरह है कि आप लोगों को पता होगा कि वेस्टर्न कंट्री में living standard, cost of living काफ़ी हाई है एंड इस चीज़ की वजह से वहाँ पे सारी चीज़ें काफ़ी एक्सपेंसिव हैं, लाइक क्लॉथिंग, बैग्स, जितने भी फैशन से रिलेटेड प्रोडक्ट हैं उनके प्राइसेस काफ़ी हाई होते हैं। एंड इस नीश पे काम करने के लिए आपको जितने भी हॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं उनके ड्रेस का या उनके आउटफिट का, इवन उनके मेकअप कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो बनाकर अपनी वेबसाइट पर उनके ड्रेसेस के बारे में, उनके फैशन सेंस के बारे में आपको अपने ब्लॉग में एक्सप्लेन करना होगा। इसके बाद जो भी लोग आपकी वेबसाइट में विजिट करेंगे वो मोस्टली इन्फ्लुएंसर्स होंगे और वो भी अपनी फैशन सेंस और अपने स्टाइल को इम्प्रूव करना चाहते होंगे। एंड वो लोग आपसे कंसल्टेंसी की सर्विस देना चाहेंगे और कंसल्टेंसी सर्विस के लिए आप उन लोगों को 300 से 400 डॉलर ईजिली चार्ज कर सकते हो। बिकॉज वेस्टर्न कंट्री में एक एवरेज इन्फ्लुएंसर भी पर मंथ कम से कम सिक्स थाउजेंड डॉलर कमाता है। एंड अगर आप उनके स्टाइल को इन्हांस करने में उनकी हेल्प करते हैं तो वो लोग 300 से 400 डॉलर आपको ईजिली पे कर देंगे। सो, हमारा जो थर्ड नीश है वो है सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स केस स्टडीज। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग अमेरिका में ऐसे काफ़ी सारे मिलियनर हैं जिन्हें लोग नहीं जानते हैं और उनके बिजनेस आइडियाज़ काफ़ी यूनिक होते हैं जिन्हें सिर्फ न्यूज़ वेबसाइट्स ने कवर किया होता है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस जो पर्सनल ब्लॉग्स होते हैं उन्होंने इन मिलियनर्स के बारे में बहुत कम ही आर्टिकल्स कवर किया होता है। लोग इस टाइप के आइडियाज़ जो होते हैं उन पे काम करने के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करते हैं, बट उनको इस टाइप से सेटिस्फाई करने वाले रिजल्ट्स आइडिया नहीं मिलते हैं। इसलिए मान के चलिए कि अगर आप इस नीश पे काम करते हैं तो आपके वेबसाइट पे जो विजिटर्स आएंगे वो ऐसे लोग होंगे जो खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं एंड वो किसी आइडियाज़ की तलाश में होंगे। एंड जब आप इस टाइप से पोस्ट लिखेंगे तो आपके पोस्ट के नीचे वो लोग कमेंट करेंगे आपको कांटेक्ट करने के लिए, क्योंकि उन्हें आपकी गाइडेंस चाहिए होगी एंड आप उन्हें कंसल्टेंसी की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं और इस सर्विस के बदले आप उन लोगों को ईजिली 200 टू 500 डॉलर चार्ज कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं हमारे फोर्थ नीश के बारे में, जो कि है ई कॉमर्स स्टोर डिजाइनिंग। और ये वाला जो नीश है वो one of the most profitable niche है in terms of making money without AdSense. And to be honest, इस पर अगर आप सही से काम करते हैं तो आपको AdSense की ज़रूरत भी नहीं होगी। और मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मान के चलिए अगर आप वेबसाइट डिज़ाइन वाले नीश पे काम करते हैं और लोगों की सक्सेसफुल ई कॉमर्स स्टोर के बारे में रिव्यू करके अपने ब्लॉग्स में लिखते हैं और अपने ओपिनियन देते हैं, तो इस कंटेंट को रीड करने वाले जो लोग होंगे वो ऐसे लोग होंगे जो खुद की ई कॉमर्स स्टोर बनवाना चाहते हैं या फिर खुद की ई कॉमर्स स्टोर लॉन्च करना चाहते हैं एंड उन्हें उन सब चीज़ों के बारे में डिटेल से इन्फॉर्मेशन या नॉलेज नहीं होता है। और अगर आप उन्हें वेबसाइट डिज़ाइनिंग की सर्विस ऑफर करते हैं तो वो लोग आपसे अपनी ई कॉमर्स स्टोर बनवाने के लिए आपको ज़रूर कॉन्टेक्ट करेंगे। एंड एक अच्छा ई कॉमर्स स्टोर क्रिएट करने के लिए आप उन लोगों को 500 से 1000 डॉलर ईजीली चार्ज कर सकते हैं। सो फाइनली अब हम बात करते हैं अपने फिफ्थ नीश के बारे में, जिससे मैं खुद पैसे कमाता हूँ, और वो है build your own personal brand. And ये नीश सबसे ज़्यादा ईजी एंड प्रॉफिटेबल नीश है, क्योंकि इस नीश में आप अपनी खुद की एक्सपीरियंस को शेयर करते हैं। तो इस नीश में काम करने के लिए आप जिस भी फील्ड में काम करते हैं या फिर अपने पर्सनल लाइफ से रिलेटेड आपने जो भी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया है उसको डॉक्यूमेंट करके पोस्ट करना होगा। और यहाँ पे मैं आपको अपना खुद का एग्जाम्पल देना चाहूँगा। तो ब्लॉगिंग स्टार्ट करने से पहले मैं इंस्टाग्राम पे सॉन्ग को रिमिक्स करके वीडियोस बना के पोस्ट करता था, स्लो रिवर्ब टाइप के जो वीडियोस आपने रील्स में देखे होंगे, इस टाइप से वीडियो मैं थीम पेज बना के पोस्ट करता था। देन सडनली मेरे एक फ्रेंड ने मुझे वेबसाइट के बारे में बताया जिससे लोग अपनी रिमिक्स सॉन्ग बना के वेबसाइट पे अपलोड करके उसे सेल करते थे। तो मैंने भी एक ऐसा वेबसाइट बनाना चाहा और वेबसाइट बनाने के लिए मैंने YouTube पे काफ़ी सारे वीडियो सर्च किया, देखा, पर मुझे ऐसा एक भी वीडियो नहीं मिला। इसके बाद मैंने गूगल पे भी इस चीज़ को काफ़ी सर्च किया, इसके बावजूद मुझे कहीं पे भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं मिली थी। Then मैं इस टाइप की वेबसाइट बनाने के लिए रिसर्च करता रहा करता रहा एंड फाइनली मुझे एक बंदा मिल गया जिसने मुझे इस टाइप की वेबसाइट बनाना सिखाया और उस बंदे को मैंने इस कोर्स के लिए दस हज़ार रुपये पे किए थे। इसके बाद जब मैं ये स्किल सीख गया, उसके बाद मैंने अपने एक्सपीरियंस को ब्लॉग्स के थ्रू अपनी वेबसाइट में शेयर किया। तो काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जिन्हें अपनी इसी तरह की वेबसाइट बनवानी थी और वो लोग मुझे अपनी खुद की वेबसाइट बनवाने के लिए कांटेक्ट करने लगे और उन लोगों को मैंने वेबसाइट बनाने के लिए सेम दस हज़ार रुपये चार्ज करने लगा। एंड यही वो मेथड है जिससे मैं बिना AdSense के अपनी वेबसाइट से महीने के चालीस से पचास हज़ार रुपये से भी ज़्यादा कमा लेता हूँ। एंड लास्ट वीक मैंने एक सीक्रेट मेथड से बीस हज़ार रुपये यानी दो सौ बयालीस डॉलर अर्न किया है, जिसका स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं। एंड अगर आपको इस topic पर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप नीचे comment कर सकते हैं, मैं इस topic पे भी एक डिटेल वीडियो जल्द ही बना दूंगा। एंड फाइनली अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए एंड चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।